जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज हम देखेंगे नाटक के बारे में, ठीक है, क्योंकि आपको पता है आपके TGT PGT के पेपर लगे हुए हैं। इसके अलावा भी ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी आपके आने वाले अन्य एग्जामों के लिए, चाहे वो यूपीएसआई हो, है ना, नेट हो, जेआरएफ हो, यूपीएसआई, कुछ भी पेपर हो, सभी पेपरों में ये इंपॉर्टेंट होगा। और इसके पहले हम बता दें आपको कि हमने भैया उपन्यास के बारे में बता दिया है, कहानी के बारे में बता दिया, निबंध के बारे में बता दिया। अगर आपने नहीं देखा तो आप जाइए प्लेलिस्ट पे, हमने बना रखा है, प्लेलिस्ट पे जा करके देख सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और आपको बता दें कि हमने एक वीडियो बनाई है बारह घंटे के, ठीक, इसमें लगातार बारह घंटे की मैराथन क्लास है। और आपको बता दें कि इसमें सब कुछ है, ठीक है, हिंदी साहित्य का संपूर्ण इतिहास मिल जाएगा और हिंदी भाषा के बारे में जो पांच उपभाषाएं, सत्रह अठारह बोलियां हैं उनके बारे में, इसके अलावा कवियों के नाम क्या हैं, इसके अलावा दोस्तों कि हिंदी में प्रथम उपन्यास क्या है, कहानी क्या है, इस प्रकार के लगभग एक सौ पैंतीस पॉइंट्स मिल जाएंगे इसमें। और उसके अलावा दोस्तों टॉप टेन कवियों के जीवन परिचय भी मिल जाएंगे। बहुत कुछ होगा इस मैराथन वीडियो में, तो इसे जरूर देखिएगा, इसे मत भूलिएगा क्योंकि बहुत कुछ इसमें आपको मिलने वाला है, ठीक। उसका लिंक भी हम नीचे दे देंगे या फिर आप जा सकते हैं प्ले स्टोर, वहां मिल जाएगा बारह घंटे मैराथन हिंदी क्लास, ठीक, तो उस पर जाकर के आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज हम नाटक के बारे में, ठीक है। तो नाटक होता क्या है, क्या दोस्तों नाटक होता क्या है आपको बता दें। देखिए नाटक शब्द, ठीक है, किससे बना है, नट से निर्मित है। क्या नाटक नट से निर्मित शब्द है, जिसका अर्थ क्या होता है, सात्विक भावों का अभिनय। दोस्तों क्या होता है, सात्विक भावों का अभिनय। अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो नाटक काव्य और गद्य का एक रूप है जो रचना श्रवण द्वारा, यानी नाटक होता है दोस्तों श्रवण ही नहीं अपितु दृष्टि द्वारा भी दर्शकों के हृदय में रसानुभूति कराती है दोस्तों, या फिर करती है, उसे नाटक कहते हैं। यानी कि आपको पता है कोई भी नाटक होता, मान लिया हम दोस्तों देखते हैं कोई चीज नाटक हो रहा है हमारे वहां, ठीक है, तो क्या होता है उसमें हम कोई उसको सुनते भी हैं और देखते भी हैं। देखिए कहानी आप पढ़ लेते हैं, ठीक है, अगर कहीं चल रहे देख भी लेते हैं, मगर नाटक क्या होता है दोस्तों उसको हम देखते हैं साक्षात और उसमें क्या हम रस पाते हैं दोस्तों, ठीक है, मतलब ट्रेजेडी हो गई तो हम हमें हास्य, मतलब कि करुण रस मिल गया, हास्य भी मिलता है, मतलब हर एक रस का अनुभव हम नाटक से कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं दोस्तों नाटक के जनक की बात करते हैं दोस्तों, तो आपको पता होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही नाट्य विद्या का प्रवर्तक माना जाता है दोस्तों, ठीक, किसको, भारतेंदु हरिश्चंद्र को हम नाट्य विद्या का प्रवर्तक भी मानते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अब देखते हैं हिंदी में प्रथम नाटक कौन सा है। तो देखिए हर एक चीज के बारे में बात करेंगे बिल्कुल अच्छे से। देखिए आपको पता होगा, बहुत पहले से आप समझ रहे होंगे, ठीक है, कि आ, हिंदी की जो प्रथम नाटक है दोस्तों कौन सा है, तो नहुष है दोस्तों। किसने लिखा है, तो गिरधर दास ने लिखा। किसने दोस्तों, गिरधर दास ने लिखा। और इसको माना किसने है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने माना है कि गिरधर दास जी द्वारा, यानी इनके पिताजी द्वारा लिखी गई नाटक को ही इन्होंने प्रथम नाटक मान लिया है, ठीक है। आप समझिएगा, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार पूछेगा कौन सा प्रथम नाटक है, तो आप बताना नहुष है, ठीक है। अगर पूछ ले कि दशरथ ओझा ने किसको प्रथम नाटक माना है, तो दोस्तों किसको माना है, गय सुकुमार रास को। और किसने लिखा है इस गय सुकुमार रास को, तो देल्हड़ द्वारा ये लिखा गया। अगर वहीं पूछ ले कि दोस्तों डॉक्टर गणपत चंद्रगुप्त ने किसको माना है, तो दोस्तों गोरक्ष विजय जी को माना है पहला नाटक। और किसने लिखा है, विद्यापति ने लिखा है गोरक्ष विजय को, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि अगर पूछ ले रामचंद्र शुक्ल ने किसको माना है प्रथम नाटक हिंदी का, तो किसने माना, किसको माना है, तो आनंद रघुनंद को माना है, विश्वनाथ सिंह ने इसको लिखा है। तो आपको जिस तरह से पूछा जाएगा उस तरह से आपको आंसर देना है, किसके अनुसार पूछा तो आप उसी के अनुसार उसका आंसर भी देंगे, ठीक है। चलिए अब अगला देखते हैं, आपसे पूछ लिया गया कि हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक जिसपे अभिनय किया गया हो, तो आपको पता होगा यह भी चीज की जानकी मंगल है, सोलह अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लिखा गया, किसके द्वारा, शीतला प्रसाद त्रिपाठी के द्वारा लिखा गया। आपको अगला क्वेश्चन अगर आ जाए कि हिंदी में प्रथम दुखांत नाटक, जिसका मतलब कि दुख से अंत हुआ हो दोस्तों, उसको हम दुखांत बोलते हैं, और ऐसा नाटक लिखने वाला कौन है दोस्तों, तो कौन है, लाला श्रीनिवास दास। आपको पता होगा इनके बारे में, ठीक है, लाला श्रीनिवास दास के बारे में पता होगा, बिल्कुल अच्छे जानते हैं, इन्होंने पहला उपन्यास लिखा था, ठीक है। इन्हीं की रचना है रणधीर प्रेम मोहिनी दोस्तों, अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में इन्होंने लिखा है इसको, ठीक है। चलिए अगला है कि हिंदी का प्रथम अनुदित नाटक। देखिए हिंदी का प्रथम अनुदित मतलब जिसका अनुवाद किया गया हो, देखिए कौन सा है, शकुंतलम। आपको पता है शकुंतलम किसकी है, कालिदास की है, मगर इसका अनुवाद कर दिया गया हिंदी में क्योंकि उन्होंने संस्कृत में लिखा था, तो अठारह सौ तिरसठ में राजा लक्ष्मण सिंह ने इसका अनुवाद कर दिया, किसका, शकुंतलम का दोस्तों। ये याद रखेंगे हिंदी का प्रथम अनुदित नाटक है। वही बात कर लें कि हिंदी का प्रथम प्रतीकात्मक नाटक कौन सा है, तो कामना नाटक है दोस्तों, किसकी है, जयशंकर प्रसाद जी की है, उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में लिखी गई। अब बात करते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र का पहला नाटक कौन सा, क्योंकि इस नाट्य विद्या के जनक कौन है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है। इनकी पहले नाटक कौन सा, तो विद्या सुंदर इनका पहला नाटक है। अब बात कर ले हिंदी भाषा का पहला मौलिक राजनीतिक नाटक दोस्तों, मौलिक राजनीतिक नाटक कौन सा, भारत दुर्दशा है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की, ठीक है। और वहीं अगर बात कर लें हिंदी का पहला मौलिक ओपेरा यानी नाट गीत नाटक जिसपे गाया और नाचा जा सकता है दोस्तों, नाट्य किया जा सकता है, वो कौन सी है, भारत जननी, ठीक है। तो बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे। अब देखिए एक चीज और जान लेना आप लोग कि लक्ष्मी नारायण मिश्र को हिंदी में समस्या नाटक का जनक कहते हैं। किसका दोस्तों पूछेंगे कि समस्या नाटक के जनक कौन है, तो आपको बता देना कौन है, लक्ष्मी नारायण मिश्र जी है। कौन है दोस्तों, लक्ष्मी नारायण मिश्र जी। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए कुछ हम नाटक देखेंगे और उनके नाटककार देखेंगे। चलिए आपको पता है गोपाल चंद्र गिरधर दास की कौन सी नाटक, तो नहुस है, इसको हरिश्चंद्र जी ने क्या माना है, पहला नाटक माना है। वहीं प्रताप नारायण मिश्र की बात करते हैं तो भारत दुर्दशा दोस्तों इंपॉर्टेंट है, हटी हमीर और संगीत शकुंतला, कलिकौतुल रूपक। और वहीं लक्ष्मी नारायण की बात करते हैं, अशोक हो गया, सन्यासी हो गया, चक्रव्यूह हो गया, सिंदूर की होली, मुक्ति का रहस्य, राजयोग और राक्षस का मंदिर आधी रात हो गया इनकी, ठीक है। मोहन राकेश की बात करते हैं तो आषाढ़ का एक दिन और आधे अधूरे। वहीं भीष्म साहनी की अगर हम बात करना चाहें दोस्तों तो कबीरा खड़ा बाजार में, हानुष और माधवी, ठीक है। विष्णु प्रभाकर की बात करें दोस्तों तो डॉक्टर हो गया, समाधि हो गया, टूटते प्रवेश और लिपस्टिक की मुस्कान। देखिए दोस्तों लिपस्टिक की मुस्कान किसकी है, विष्णु जी की, ठीक है, रक्त चंदन, ठीक है। वहीं अगर बात करते हैं लक्ष्मी नारायण लाल की तो माता का एक्टर दोस्तों इंपॉर्टेंट है, पूछा गया रात रानी, तीन आंखों वाली मछली, ये भी इंपॉर्टेंट है, दर्पण हो गया और राक्षस का मंदिर, ये तीनों के तीनों दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट कहानियां नाटक है दोस्तों, इनके बारे में याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं, देखिए जो जनक है दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र, तो इनकी रत्नावली हो गई, कर्पूर मंजरी मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट, भारत जननी दोस्तों, प्रेम जोगिनी, चंद्रावती, मुद्रा राक्षस, दुर्लभ बंधु दोस्तों इंपॉर्टेंट, वैदेही हिंसा हिंसा न बहुत मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट, सत्य हरिश्चंद्र, भारत दुर्दशा मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट, नील देवी, अंधेर नगरी और सती प्रताप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों, इनके रचनाएं और इनके नाटक बहुत बार पूछे जाते हैं। अगला देखते हैं सुरेंद्र वर्मा जी की, तो द्रौपदी हो गया, आठवां सर्ग हो गया और शकुंतला की अंगूठी। वहीं बालकृष्ण भट्ट की बात करते हैं तो नई रोशनी का विष। अंबिका दत्त व्यास की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो भारत सौभाग्य अंबिका प्रसाद, अंबिका दत्त जी की रचना है, ठीक है, नाटक है, ठीक है। अब आप आगे बात करते हैं काशीनाथ खत्री की, तो विधवा विवाह, क्या विधवा विवाह किसकी है? काशीनाथ खत्री के। वहीं बात करते हैं देवकी नंदन त्रिपाठी की, तो भारत हरण दोस्तों किसकी है? देवकी नंदन त्रिपाठी जी की, ठीक है। अगर वहीं बात करते हैं गोपाल राम गहमरी दोस्तों, तो इनकी है देश दशा और वृंदालाल वर्मा दोस्तों, ये आप मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। वृंदालाल वर्मा की कौन सी? सेनापति उदल। भगवती प्रसाद की वृद्ध विवाह और माखनलाल चतुर्वेदी की कौन सी है? कृष्णार्जुन युद्ध। माखनलाल चतुर्वेदी एक भारतीय आत्मा इनको बोलते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए जयशंकर प्रसाद के बारे में अगर बात करते हैं, सज्जन हो गया, करुणालय हो गया, राज्यश्री, जन्मेजय का नाग दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कामना हो गया, एक घूंट भी बहुत बार पूछा गया है, चंद्रगुप्त, ध्रुवस्वामी, स्कंदगुप्त, अजात शत्रु, प्रायश्चित और विशाख दोस्तों, ठीक है। अब देखिए बेचन पांडे उग्र के बारे में देखेंगे तो इनकी हो गई चुंबन हो गया, डिटेक्टर हो गया और महात्मा ईसा होगा, किसकी? बेचन पांडे उग्र की हो गई। प्रेमचंद की करबला आपको पता होगा दोस्तों, मुंशी प्रेमचंद के बारे में आप लोग जानते होंगे। अगले हैं उपेंद्र नाथ अस्क को, इनको अस्क के नाम से जानते हैं, तो लक्ष्मी का स्वागत, जय पराजय, अंजो दीदी दोस्तों ये पूछा जाता है, देवताओं की छाया, अलग अलग रास्ते, भंवर बड़े खिलाड़ी। वही बात कर ले अगर हम कि शिवनंदन सहाय की, तो कृष्ण सुदामा नाटक हो गया और लाला श्रीनिवास दास, आप इनको जानते होंगे दोस्तों, इनका हो गया संयोगिता, स्वयंवर और रणधीर प्रेम मोहिनी दोस्तों, ये दुखांत नाटक है, प्रथम दुखांत नाटक, ठीक है। चलिए अगला किशोरी लाल गोस्वामी जी की क्या है? मयंक मंजरी और प्रणयनी परिणय दोस्तों, ये दोनों अलग अलग हैं तो ये भी जान याद रखिएगा। और किसकी? राधा कृष्ण दास जी की महाराणा प्रताप हो गया। और वही बात करते हैं हरि कृष्ण प्रेमी की, तो स्वर्ण विहान, रक्षाबंधन, प्रतिशोध, विस्पान, सांपों की सृष्टि और स्वप्न भंग दोस्तों किसकी हो गई? हरि कृष्ण प्रेमी जी की। वहीं उग्र की बात करते हैं चुम्बन और डिक्टेटर। और दोस्तों जगदीश चंद्र माथुर की बात करते हैं कोणार्क दोस्तों इंपॉर्टेंट है, सार दिया, पहला राजा दशरथ नंदन दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट याद रखें। दुष्यंत कुमार, इनको पता है क्या कहते हैं? इनको हम कहते हैं गजलों का राजकुमार। क्या? गजलों का राजकुमार। और इनका इंपॉर्टेंट दोस्तों एक कंठ विस्पाई, दोस्तों क्या है? एक कंठ विस्पाई इनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट नाटक है, ठीक है। मन्नू भंडारी देखते हैं तो बिना दीवारों के घर और रजनी दर्पण। वहीं हबीब तनवीर की बात करते हैं तो चरणदास चोर और आगरा बाजार दोस्तों, ये मोस्ट से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इनको जरूर याद रखिएगा, ठीक है।
आई होप आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं दोस्तों तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसका नाम है Gyan RBL ऑफिशियल। इस पे जाकर के आप ये पीडीएफ पा सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बता दें, अगर इसको आप परचेस करना चाहते हैं पूरी ई बुक जिसमें आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, तो इसके लिए आपको पचास रुपये स्पेंड करने होंगे, पचास रुपये खर्च करने होंगे और आपको ये ई बुक मिल जाएगी, ठीक है। पीडीएफ के रूप में मिलेगी दोस्तों, ई बुक मतलब क्या, पीडीएफ के रूप में, ठीक है। ये आपके NET TGT PGT NET JRF सबके लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे लेखपाल हो, सुपर टेट, सी टेट, सबके लिए इंपॉर्टेंट। इसमें देखिए क्या क्या मिलेगा दोस्तों, ये इसमें सभी प्रकार के पुरस्कार मिलेंगे आपको, चाहे वो साहित्य अकादमी हो गया, ज्ञानपीठ हो गया, सलाका हो गया, भारत भारती हो गया, ठीक है, मंगला प्रसाद पारस हो गया, मतलब सब तरीके लगभग नौ तरीके के पुरस्कार होंगे साहित्य के, ठीक है। कवि और उनके उपनाम होंगे, ठीक, कवि के उपनाम क्या है, जन्म स्थान क्या है, रचनाएं क्या हैं, और संपूर्ण हिंदी साहित्य का इतिहास होगा, और हिंदी में प्रथम क्या है वो भी आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो आप अगर इसे परचेस करना है तो दोस्तों इस नंबर पर आप हमें पेटीएम, गूगल पे या फोन पे करके स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे आप भेज सकते हैं दोस्तों, आपको ये पीडीएफ पचास रुपए में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और दो पीडीएफ है दोस्तों हमारी संपूर्ण सामान्य हिंदी के, वो भी पचास की, और एक है हिंदी की जो सत्रह अठारह बोलियां उनके दोस्तों वो पच्चीस रुपए। अगर तीनों चाहिए आपको एक सौ पच्चीस रुपये सेंड कर सकते हैं, अगर एक चाहिए कोई सा तो आप एक भी ले सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दें चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा दोस्तों। और एक चीज बता दें कि हमने संपूर्ण हिंदी पढ़ाना स्टार्ट कर दिया है। देखिए हमने एक वीडियो में संपूर्ण हिंदी साहित्य का इतिहास खत्म कर दिया बारह घंटे में, और दोस्तों मात्र तीन वीडियो हम लेकर के आएंगे जिसमें हम संपूर्ण हिंदी समाप्त कर देंगे। और इसकी पहली क्लास आ चुकी है, दूसरी क्लास भी जल्द ही आने वाली है, इनका भी लिंक हम नीचे देंगे, अगर आपकी इच्छा है तो आप देख सकते हैं पढ़ के, क्योंकि आप अगर एक बार पढ़ लेते हैं, देखिए हिंदी अगर आप एक बार पढ़िए कि बार बार पढ़ने की जरूरत आपको ना पड़े, वैसे पढ़िए, ठीक। तो आपको यही कहना चाहेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।